नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच फैक्ट क्लासेस के अंतर्गत अत्यंत ही महत्वपूर्ण क्लास को लेकर आई हूँ। और आज के इस क्लास में हाल में चर्चित वन नेशन वन राशन कार्ड योजना से संबंधित वे तमाम महत्वपूर्ण फैक्ट आप सभी के बीच लाए जाने हैं, जो कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए जानते हैं वन नेशन वन राशन कार्ड योजना क्या है और इसके भी कौन कौन से फैक्ट हैं जो आपकी परीक्षा के लिए बेहद उपयोगी है। तो सबसे पहले साथियों, आप सभी अवगत हो कि सुप्रीम कोर्ट ने 29 जून 2021 को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को वन नेशन वन राशन कार्ड योजना को 31 जुलाई तक लागू करने की समय सीमा दी। अभी तक वन नेशन वन राशन कार्ड के लिए मूल समय सीमा 31 मार्च 2021 थी, ठीक है। वन नेशन वन राशन कार्ड यह सुनिश्चित करने की एक योजना है कि कोई भी नागरिक भूखा न रहे, कोई भी नागरिक भूखा न सोए। इसे राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत शुरू किया गया था। ध्यान रखें, आपकी परीक्षा में कई बार क्वेश्चन आता है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत। और एक फैक्ट यह भी है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत वन नेशन वन राशन कार्ड योजना की भी शुरुआत की गई है। तो ये भी प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके अलावा क्या-क्या वे महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो साथियों, वन नेशन वन राशन कार्ड योजना राष्ट्रव्यापी पोर्टेबिलिटी के माध्यम से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के पात्र राशन कार्ड धारकों को किसी भी सार्वजनिक वितरण केंद्र से सब्सिडी वाले खाद्यान्न अपने कोटे के हिसाब से प्राप्त करने के लिए लागू की गई है। गरीब प्रवासी श्रमिक देश की किसी भी राशन की दुकान से रियायती चावल और गेहूं खरीद सकेंगे, लेकिन इसके लिए उनके राशन कार्डों को आधार से जुड़ा होना बेहद ज़रूरी है। वन नेशन वन राशन कार्ड योजना के तहत राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी के तहत राशन की दुकानों से जून 2020 से अनाज मिलना शुरू हो गया है, ठीक है। और साथ ही इसका महत्व क्या है ये भी देखें। यह योजना लाभार्थियों को अपनी पसंद की पीडीएस दुकान चुनने की स्वतंत्रता प्रदान करती है। इससे दुकान मालिकों पर लाभार्थियों की निर्भरता कम होगी तथा भ्रष्टाचार का जो बोलबाला है वो भी उस पर अंकुश लगना है। ऐसे मामले में जहां एक राशन कार्ड धारक दूसरे राज्य में जाता है, वह नए राज्य में अपने मूल राशन कार्डों से सब्सिडी वाली आवश्यक वस्तुओं का लाभ उठाने के लिए विभिन्न समस्याओं को देखता है, लेकिन वन नेशन वन राशन कार्ड योजना के आने से यह समस्या आप देखेंगे छट चुकी है। तो साथियों, आज आप सभी के बीच वन नेशन वन राशन कार्ड से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट चार्ट को लाया गया। निश्चित रूप से यह आपकी परीक्षा के लिए बेहद उपयोगी है। इसी आशा, विश्वास, संदेश के साथ मैं Seema Gupta आज विदा लेती हूँ कि आप सभी अवश्य ही अपने लक्ष्य में सफल होंगे। Best of luck.